नमस्कार दोस्तों, tmax technical में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो सुबह के आठ बज चुके हैं और बिल्कुल फ्रेश वीडियो के साथ मैं लेकर आ गया हूँ tmax Super News. और आज के न्यूज़ है बहुत ही कमाल के, और जो सबसे बड़ा न्यूज़ है आज का iphone 12 के बारे में है, फ़ोन ऑफ the year, यानी एप्पल जो है साल में सिर्फ एक बार फ़ोन को लॉन्च करता है नॉर्मली, और वो सितंबर अक्टूबर में आने वाला है। तो क्या है इसके बारे में सारा डिटेल आपको बताऊंगा। दूसरा है वन प्लस अपने दो नया फ़ोन लॉन्च करने जा रहा है इंडिया के अंदर में, और ये हो सकता है सितंबर फर्स्ट वीक में ये दोनों फ़ोन लॉन्च हो जाएंगे इंडिया में। इसके बारे में मैं सारा डिटेल बताऊंगा। और तीसरा जो है वो और भी शानदार है, वो है रियलमी। रियलमी एक नया फ़ोन लॉन्च करने जा रहा है, जैसा आप फोटो देख सकते हैं, क्या सुपर डिज़ाइन है। अब तक का रियलमी का तो मुझे सबसे बढ़िया डिज़ाइन लगा, बिल्कुल अपडेटेड डिज़ाइन है, बिल्कुल फ्यूचरिस्टिक डिज़ाइन है ये, मुझे बहुत बढ़िया लग रहा है ये। इसके पीछे के आप देख सकते हैं डिज़ाइन, और इसका जो लोगो है रियलमी का, बहुत ही बड़ा लोगो लगा हुआ है, तो मुझे लगता है ये बहुत बढ़िया डिज़ाइन होगा। तो दोस्तों इस सारे फ़ोनों के बारे में मैं बताऊंगा, इसके अलावा और भी बहुत सारे सुपर न्यूज़ हैं, तो चलिए देखते हैं दोस्तों और क्या क्या है आगे। तो सबसे पहला सुपर न्यूज ले लेते हैं, और ये है वन प्लस की तरफ से। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, वन प्लस नॉर्ड लॉन्च हो चुका है इंडिया में, और इसका ऑनलाइन सेल भी स्टार्ट हो जाएगा अगस्त फर्स्ट वीक से। और जो रेड मेंबर है उनकी जो ऑनलाइन सेल स्टार्ट हो जाएगी ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई से। इसके अलावा दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं one plus eight and one plus eight pro भी बहुत पहले लॉन्च हो गया और उसकी सेल तो मिल रही है। और अब वन प्लस लॉन्च करने जा रहा है दो नए स्मार्टफोन सितंबर के फर्स्ट वीक में आ जाएंगे, और ये कहलाए जाएंगे वन प्लस एट टी सीरीज। क्या कमाल के हैं दोस्तों, इसके अंदर में दो फ़ोन है, एक है वन प्लस एट टी और दूसरा है OnePlus 8T Pro। बहुत ही शानदार फ़ोन होने वाला है दोस्तों। और इसमें जो अभी तक जो लीकेज सामने आई है, जो लीक आया मेरे पास, उसमें 64 मेगापिक्सल का कैमरा होगा बैक साइड में, और जो इसकी स्क्रीन साइज हो सकती है, हो सकता है 6.5 इंच के आसपास की स्क्रीन साइज होगी, और जो बैटरी होगा 4500 मिली एम्पियर आवर की बैटरी होगी। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं वन प्लस हाइप क्रिएट करने में बहुत ही एक्सपर्ट है मार्केट में, मतलब बेसिकली उनका जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही शानदार है। और आप देख सकते हैं वन प्लस नॉर्ड लॉन्च हो चुका है, लेकिन अभी तक वो सेल में अभी मिल नहीं रहा है। और मुझे लगता है जब फर्स्ट सेल चालू होगा तो शायद उसके बाद पता चलेगा। मैंने भी फ़ोन बुक करा रखा है, तो देखते हैं दोस्तों, मुझे वो फ़ोन मिलता है नहीं जल्दी, लेकिन मैं चाहूँगा जल्दी से फ़ोन मिल जाए सो that कि मैं अनबॉक्सिंग करके आपको दिखा सकूँ। दोस्तों अगला सुपर न्यूज ले लेते हैं, और ये है सैमसंग की तरफ से। तो Samsung Galaxy M fifty one launch होने वाला है अगले महीने ही। बहुत बढ़िया फ़ोन है दोस्तों, और इसके अंदर में 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप है, 12 मेगापिक्सल का आपको मिल जाएगा अल्ट्रा वाइड फ्रंट कैमरा, और मेन आपको मिल जाएगा 20 मेगापिक्सल का मेन कैमरा। और जो सबसे खास बात है इस फ़ोन के अंदर में कि इसका जो बैटरी कैपेसिटी होगी 7000 मिली एम्पियर आवर की बैटरी होगी। बहुत मासिव बैटरी है, मुझे लगता है कि शायद गैलेक्सी में अब तक की सबसे बड़ी बैटरी होगी गैलेक्सी एम सीरीज में।
और इसके अंदर में 15 वाट का फास्ट चार्जर मिल जाएगा। तो बहुत बढ़िया फ़ोन होगा दोस्तों, और ये अगस्त महीने में कभी भी लॉन्च हो सकता है। तो दोस्तों जैसे ही लॉन्च होगा मैं आपको तुरंत में अपडेट कर दूंगा। दोस्तों अगला सुपर न्यूज ले लेते हैं और ये है एलजी की तरफ से। तो एलजी बहुत दिनों के बाद अपना एक नया मोबाइल फ़ोन लॉन्च करने जा रहा है, वो भी अगले महीने यानी अगस्त के महीने में। और इस मॉडल का नाम है q 92 model और इसके अंदर में Snapdragon seven sixty five G processor लगा होगा और इसके अंदर में जो जी पी यू है एड्रेनो सिक्स टू ज़ीरो इसका जी पी यू होगा और इसकी जो स्क्रीन साइज होगी 6.5 इंच की स्क्रीन साइज होगी और इसके अंदर में छः जी बी और आठ जी बी रैम के दो ऑप्शन मिल जाएंगे। और जो प्राइसिंग होगी मुझे लगता है करीब करीब पच्चीस से छब्बीस हज़ार रुपये इसकी प्राइसिंग हो सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं रियलमी फ़ोन के बारे में। जैसे मैंने आपको फोटोग्राफ दिखाया था शुरू में, क्या कमाल का डिज़ाइन था दोस्त रियलमी का। और ये रियलमी तो मुझे लगता है कि हर पंद्रह दिन में एक नया फ़ोन लॉन्च कर रहा है, पता नहीं क्या हो गया है इसको, मतलब मॉडल नंबर याद रखना ही मुश्किल हो गया रियलमी का कि कौन सा मॉडल कब लॉन्च हुआ था, तो याद भी नहीं रहता। लेकिन दोस्तों ये Realme V5 मैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा इंप्रेस हो गया हूँ। इसका जो डिज़ाइन आपने देखा होगा कि बैक साइड में जो ये क्वाड कैमरे का सेटअप है बहुत ही बढ़िया लग रहा है मुझे। और जो रियलमी का जो लोगो है बहुत ही बड़ा लोगो, ये भी मुझे बहुत अच्छा लगा। और इसके अंदर में जो आपको मिल जाएगा मीडियाटेक का, इसके अंदर में चिपसेट लगा होगा सेवन ट्वेंटी फाइव जी है और इसके अंदर में साढ़े छः इंच का स्क्रीन साइज है। और रियलमी आपको मिल जाएगा सिक्स जी बी और आठ जी बी रैम ऑप्शन में और इसमें स्टोरेज कैपेसिटी होगी एक सौ अट्ठाईस जी बी। और क्वाड कैमरे का सेटअप है forty eight megapixel, eight megapixel, दो मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल का। और इसके अंदर में बैटरी होगी फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की और जो फ्रंट में कैमरा होगा वो होगा सोलह मेगापिक्सल का। बहुत ही बढ़िया होगा दोस्त। और ये जो मुझे लगता है कि इसकी प्राइसिंग होनी चाहिए पंद्रह हज़ार रुपये के आसपास। तो दोस्तों ये अगले महीने ये भी लॉन्च होने वाला है, मुझे लगता है कि पंद्रह अगस्त के आसपास ये भी लॉन्च हो जाएगा। तो जैसे ही लॉन्च होगा दोस्तों मैं आपको बताऊंगा सारा डिटेल और अपडेट बताऊंगा। दोस्तों अब ले लेते हैं सुपर और डुपर न्यूज़ और ये है आईफोन की तरफ से। तो बहुत लंबे समय से आपको जैसा इंतजार रहता है आईफोन के बारे में, पूरे दुनिया में आईफोन का हाइप बना रहता है और इसकी जो क्वालिटी है नो डाउट सॉफ्टवेयर हार्डवेयर बहुत ही कमाल की होती है। और साल में मैक्सिमम एक या दो फ़ोन ये लॉन्च करता है एप्पल। और इस बार आने वाला है एप्पल का iphone 12 और इसके साथ में Apple Glass launch होगा, मैकबुक एयर लॉन्च होगा, मैकबुक प्रो लॉन्च होगा और इसके साथ में एप्पल का डेस्कटॉप भी लॉन्च होगा, इसके साथ में एप्पल वॉच भी लॉन्च होगा, एप्पल का एयरपॉड लॉन्च होगा। तो दो इसमें डेट हैं, पंद्रह सितंबर को लॉन्च होगा कुछ प्रोडक्ट और कुछ प्रोडक्ट लॉन्च होगा सेवन अक्टूबर को। तो ये बहुत बढ़िया सीज़न होने वाला है दोस्तों। मुझे लगता है दिवाली से पहले तो एक से एक प्रोडक्ट लॉन्च होंगे और बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे मार्केट में गैजेट्स और मोबाइल से रिलेटेड। और Apple Glass की जो प्राइस होगी, हो सकता है एक्सपेक्टेड प्राइस में भी पैंतीस छत्तीस हज़ार रुपये के आसपास होगी। पता नहीं है कौन सी ग्लास बना रहे हैं एप्पल वाले, बिल्कुल इसके बारे में कोई ज़्यादा डिटेल पता नहीं है पूरे मार्केट में, पूरे वर्ल्ड में। और मुझे लगता है कि चूंकि एप्पल ये प्रोडक्ट बना रहा है तो कुछ अच्छा ही होगा, कोई नई टेक्नोलॉजी होगी, बिल्कुल नया इनोवेशन होगा।
तो ये जैसे ही लॉन्च होगा दोस्तों मैं सारा आपको डिटेल बताऊंगा और इसको अपडेट करता रहूंगा आपको बीच बीच में। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं, कमेंट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। बाकी दोस्तों आज मैं लेता हूं विदा, आप अपना ध्यान रखें, स्टे सेफ स्टे हैप्पी। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।